हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टो अगर चैनल आरती जिंदल की पार्चालों में आप सभी का स्वाफत है शात्यों आज में आपके साथ मिशन पेना के अंतरगत आई पेना शूची पेना तालिका पेना लच्छी और साथ में हमारे तीनों मोडूरूस के उपर आपके साथ कु सेप्टैम्बर और 2019 को कौ 212 मिशन पेना की सुरुवात की कि द्वारा की कई इसका आंसर है मीशन पेना में पेना लच्छी हाशिल करने का समय कब तक रखा गया है आंसर है मार्च 2012 तक क्या है तो मिशनल के प्रिरक प्रदेश कोशन नम्मर फाइव मिशन पेड़ा का प्रमुक उद्देश क्या है तो इसका उद्देश है प्रतेक छात्यों को उसके कच्छान रूप अपेच्छे तच्चता को प्राप्त करवाना है कोशन नम्मर शेक्स मिशन पेड़ा के अंतरगत प्रेडा यह दो भाशावं के लिए तो भाशा फ्रेक गढितक लिए में से पांचे लिए मिशन पेडा की अंतर्वक्त कुल कितने ठीसे एक दशी नेला की दार। इसके बाद हमारा नेक्स्ट कुश्ण है कुश्ण नमबर 10 मिशन पेड़ा के अंतरगत क्लास पस्ट के लिए कौन से पेड़ा लच्च रखे गए हैं तो इसमें भाशा के लिए दिया गया है कि पांच सब्द पहँचान सके यानि कि जो सब्द वच्चों को दिए जाएं मैं सब्द पहँचान लें और गड़ित के लिए हैं दियेगी संख्याओं में से पांच संख्याइं पहँचान सके इसके बाद है कुश्ण नमर 11 चोटे अनुचित को पढ़कर 75% प्रशनों को हल करना किस कच्छा के लिए निर्धारत पेड़ा लच्च है तो आंसर है कच्छा चवाल हमारे क्लास 4 के लिए हैं जो कि गड़ित का पेड़ा लच्च है कुश्ण नमर 13 क्लास 5 के लिए भाषा का क्या पेड़ा लच्च है तो बड़े अनुच्छेत को पढ़कर 75 प्रशनों को सही से हल कर पाते हैं कुश्ण नमर 14 27 प्रत्य मिनट धारा प्रभाव से पढ क्या है तो इसका है तीज सब्द प्रत्य मिनट धारा प्रवाब से पढ़ सके कुश्च नमर 16 75% भाग की प्रशनों को हल करना किस क्लास का प्रणा लच्च है तो यह क्लास 5 का है गड़ित का प्रणा लच्च क्या है हासल वाले जोड़नावा घटाना के 75% जवालों को सही स से हल कर पाते हैं कि क्लास टू का गड़त का प्रिण लच्च क्या है तो एक अंक वाले जोड़ना वा घटाना के 75% प्रिश्णों या सवालों को सही से हल कर पाते हैं कुशिण नम्म 19 कोई विध्याले परेक विध्याले कम माना जाएगा इसका आंसर होगा कि जग उस विध्याले के चौतर चातरा पेड़ना लच्च में दी गई दैजचेता को प्राक्त कर लेंगे क्ुश्चन नमँर बीज्ट पेहुरा सूची में क्या दिया गया है पेहुरा सूचीमें कचा बर बलावर विशेवा र्यनिम आउकम्स को परिभाजित किया गया है क्व कि इसमें भाटशावागर्द के लिए 14-14 learning outcomes निर्धारित किये गए हैं क्लास कुशन 23 क्लास फॉर्ट और विफ्थ के लिए बच्चों के नाम अंकेत किये जा सकते हैं प्रेणा तालिकां लिए तीज बच्चों के नाम अंकेत किये जा सकते हैं कुर्शन 25 प्रेणा सूची प्रेणा तालिका में क्या आंतर है तो प्रेणा सूची में कच्छावार वर्षयवार लर्निंग आउटकम्स दे गए हैं जब कि प्रेणा तालिका में लर्निंग आउटकम्स के साथ विध्यारतियों के नाम भी अंकित किये गए हैं कुछन में 26 प्या तालिका सिच्छ इंधस समय बाद भरी जाएगी до 10 महीं नौ बाद भरी जाएगी तो यह ट्रॉंड टॉंटी सेवन प्रडालिका किस के दौरा प्रमारित किनाये गी सब्सक्राइगी के प्रदानाध्यापक वुछ उच्छ प्रदानाध्यापक के द्वारा कोश्चिन no.28 मिशन प्रेणा के अंतरगत विक्षित की गई तीन हस्ति प्रुस्तिकाओं के तो इसके तीन नामें आधार्शिला, ध्यानाकर्षर, सिचठ संग्रे Q21 आधार्शिला का दूसरा नाम क्या है? तो इसको हम Foundation Learning भी कहते हैं Q13 ध्यानाकर्षर का दूसरा नाम क्या है? तो आंसर है, Remedial Teaching Q31 सिचठ संग्रे को अन्य किस नाम से जाना जाता है? आंसर है इसका comment calendar dayum? Q32, आंधार सिला किन classes के लिए निधारित की गई है? तो आंसर है class first से लेकर third के लिए यानि first second and third के लिए Q33, द्याना करचन हस्त पुस्तिक काईओं है? किन कच्छाओं के लिए निधारित की गई है? तो द्याना कर्शन जो हस्तितिका वो क्लास 4 से क्लास 8 तक के बच्छों के लिए है कुशन नमर 34 बच्चों में भाषा एवं गर्द की बुनियादी समझ को बहतर बनाने के लिए किस हस्तितिका का निर्मार किया गया है तो आण्षरा इसका आधार सिला ब्हाशा के कित्ते रूपे बाशा के 20 रूपें मौकिक और लिखेट 46 मौकिक बाशा से अंधिया क्या समझते वहल भासा ज्सें बोल कर प्रकत की शादा है उसे मौस्त पाषई कहते हैं Chet Chet क्विश्टन को दफ़िए अंतっ बंइंसटे द्रस्टा की शिर्दशा कि कुल में कुछ की दकषटां यहा थी आ-थी पर ना दुश्टीमोर पक्राणि आरम अंत कि सफ्वा सोल से हीतार क्या नकिन्हें है अलुंगर वे शुर्फे fresh सब्सक्राइब क्या है तो एल बरावर लिस्निंग एस से स्पीकिंग आप से रीडिंग और डवी से राइटिंग तो यह हम वे हमारे आपको यह प्रसंद आएंगे अगर आपको प्रसंद आए तो प्लीज वीजियो को लाइक करना अपनी सब्सक्राइब के साथ से जरूर करें धन्यवाद